जैश्री राम सभी को राम राम जी तो आज है हमारा राम चरित मानस कथा का बीसवा दिन धर्म रूची मंतरी का श्री हरी के चर्णों में प्रेम था वहे राजा के हित के लिए सदा उसको निती सिखाया करता था राजा गुरु देता संत पित्र और ब्राम ने इन सब की सदा सेवा किया करता था वेदों में राजाओं के जो धरम बताए गए है राजा सदा आदर पुर्वक और सुख मान कर उन सब का पालन करता था परती दिन अनेहिक परकार के दान देता और उत्तम शास्तर वेद और पुराण सुनता था उसने बहुत सी बावलियां, कुवे, तालाव, फुलवाडियां, सुन्दर भगिचे, ब्रामनों के लिए, घर और देताओं के लिए, सुन्दर विचित्तर मंदिर सबतिर्थों में बनवा दिये वेद और पुराणों में जितने परकार के यग कहे गए हैं, राजा ने एक-एक करके उन सब यगों को प्रेम सहित हजार हजार बार किया राजा के हिर्दय में किसी फल की कामना नहीं थी, राजा बड़ा ही बुधिमान और ग्यानी था, वहे ग्यानी राजा करम, मन और वानी से जो कुछ भी करता था, सब भगवान वासुदेव के अरपित करके करता था एक बार वहे राजा एक अच्छे घोडे पर स्वार होकर, शिकार का सब सामान सजा कर, विंध्या चल के घने जंगल में गया और वहाँ उसने बहुत से उत्तम उत्तम हिरन मारे राजा ने वन में फिरते हुए एक सुवर को देखा, दातों के कारण वहे ऐसा दिख पड़ता था मानो चंदरमा को ग्रस कर, ग्रस कर मतलब की मुँ में पकड़ कर, राहु वन में आच्छिपा हो चंदरमा बड़ा होने से उसके मुँ में समाता ही नहीं था और मानो क्रोदवस वह भी उसे उगलता नहीं है यह तो शुवर के भयानक दातों की सोबा कही गई है इधर उसका शरीर भी बहुत विशाल और मोटा था गुडे की आहट पाकर वह घुर गुराता हुआ, कान उठाए चोकन नहों कर देख रहा था नेल परवत के शिखर के समान विशाल शरीर वाले उस सुवर को देख कर राजा गुडे को चाबुक लगा कर तेजी से चला और उसने सुवर को लनकारा की अब तेरा वचाओ नहीं हो सकता अधिक शब्द करते हुए गोडे को अपनी तरफ आता देख कर सुवर पवन वेग से भाग चला राजा ने तुरंत ही बाण को धनुष पर चड़ाया सुवर बाण को देखते ही धर्ती में दुबक गया राज तक राजा तक तक करतेर चलाता है परंतु सुवर छल करके शरीर को बचाता जाता है वह पशु कभी परगट होता है तो कभी छिपता हुआ भाग जाता था और राजा भी करोध के वस उसके साथ पीछे पीछे चला जाता था सुवर बहुत दूर ऐसे घने जंगल में चला गया जहां हाथी गोडे का निवहा नहीं था राजा बिल्कुल अकेला था और वन में कलेश भी बहुत था फिर भी राजा ने उस पशुल का पीछा नहीं छोड़ा राजा को बड़ा धैरियवान देखकर सुवर भाग कर पहाड की एक गहरी गुफा में जागुसा उससे उसमें जाना बहुत कठेन था उस गुफा में और कठेन देखकर राजा को बहुत पस्ता कर वापिस लोट न पड़ा पर उस घोर वन में वह रास्ता ही बूल गया बहुत परिश्रम करने से ठका हुआ और घोड़े समेत भूख प्यास से व्याकुल राजा नदी तालाब खोजता खोजता पानी बिना बेहाल हो गया वन में फिरते फिरते उसने एक आश्रम देखा वहां कपट से मुने को वेश बनाए एक राजा रहता था जिसका देश राजा परताप भानु ने छीन लिया था और जो सेना को छोड़ कर युद से भाग गया था परताप भानु का समय अर्थात अच्छे दिन जानकर और अपना को समय मतलब कि बुरे दिन अनुमान कर उसके मन में बड़ी गलानी हुई इससे वह ने तो घर गया और ने अभिमानी होने के कारण राजा परताप भानु से ही मिला दरीदर की भानती मन में ही कुरोद को मार कर वह राजा तपश्वी के वेश में बन में रहता था राजा परताप भानु उसी के पास गया उसने तुरंत पहचान लिया कि यह तो परताप भानु है राजा प्यासा होने के कारण व्याकुलता में उसे पहचान ना सका सुन्दर वेश देख करे राजा ने उसे महामुनी समझा और घोडे से उतर करे उसे प्रनाम किया परन्तु बड़ा चतुर होने के कारण राजा ने उसे अपना नाम नहीं बतलाया राजा को प्यासा देख करे उसने स्रोवर दिखला दिया हर्शित होकरे राजा ने घोडे सहित उसमें सनान और जलपान किया सारी थकावट मिट गई राजा सुखी हो गया तब तपस्वी उसे अपने आश्रम में ले गया और सुर्यास्त के समय जान कर उसने राजा को बैठने के लिए आसंदे दिया फिर वह तपस्वी कोमलवानी में बोला कि तुम कोन हो सुन्दर युवक होकर जीवन की परवा ना करके वन में अकेले क्यों फिर रहे हो तुम्हारे चक्रवर्ती राजा के से लक्षण देख कर मुझे बड़ी दया आती है राजा ने कहा हे मुनीश्वर सुनिये परताप भानु का एक राजा है मैं उसका मंत्री हूँ शिकार के लिए फिरते हुए रह भूल गया हूँ बड़े भागे से यहां आकर मैंने आपके चर्णों के दर्शन पाई है हमें आपका दर्शन दुरलब था इससे जान पड़ता है कि कुछ भला होने वाला है मुनी ने कहा हे तात अंधेरा हो गया है तुम्हारा नगर यहां से सत्तर योजन दूर है हे सुजान सुनो अंधेरी रात है घना जंगल है रास्ता नहीं है ऐसा समझ करे तुम आज यहीं ठहर जाओ सवेरा होते ही तुम चले जाना तुलशी दास जी कहते हैं कि जैसी भवी तव्यता होने पर जैसी भवीत व्यता होती है वैसी ही सहायता मिल जाती है या तो वह आप ही उसके पास आती है या उसको वहाँ ले जाती है हेनात बहुत अच्छा ऐसा कहे कर और उसकी आग्या सिर चड़ा कर घोडे को वरिख्ष से बांद कर राजा बैठ गया राजा ने उसकी बहुत परकार से परसंसा की और उसके चरणों की वंदना करके अपने भागय की सरहाना की फिर सुन्दर कूमलवानी से कहा हे प्रभू आपको पिता जानकर मैं ठिठाई करता हूँ हे मुनिश्वर मुझे अपना पूतर और सेवक जानकर अपना नाम धाम विस्तार से मतलाईए राजा ने उसको नहीं पहचाना वह राजा को पहचान गया था मतलब की राजा ने उसको नहीं पहचाना था पर वह राजा को पहचान गया था राजा तो शुद हर्दय था और वह कपट करने में चतुर था एक तो वैरी फिर जाती का शत्री है फिर राजा वह चल बल से अपना काम बनाना चाहता था वह शत्रू अपने राज्य सुख को समझ करके समर्ण करके दुखी था उसकी छाती कुमहार के आवे के आग की तरह भीतर ही भीतर सुलग रही थी राजा के सरल वचन कान में सुनकर अपने वैर को याद कर वह हर्दय में हर्शित हुआ वह कपट में डुबो कर बड़े युक्ती के साथ कोमलवानी में बोला कि अब हमारा नाम बिखारी है क्योंकि हम निर्धन और ए निकेत अर्थाते घर द्वार हीन है राजा ने कहा जो आपके शदर्ष विज्ञान के निधान और सर्वर्था अभिमान रहित होते हैं वे अपने सवरूप को सदा छिपाई रहते हैं क्योंकि कुवेश बना कर रहने में ही सब तरह का कल्याण है परकट संत वेश में मान होने की संभावना है और मान से पतन होने की संभावना है इसी से तो संत और वेद पुकार कर कहते हैं कि परम एकिंचन सरवथा एहंकार ममता और मान रही थी भगवान को पिर्य होते हैं आप सरीखे निर्धन बिखारी और ग्रहे हीनों को देखकर ब्रह्मा और सिवजी को भी संदेह हो जाता है कि वे वास्तिग, संथ है या बिखारी आप जो हो सो हो अर्थात जो कोई भी हो मैं आपके चरणों में नमस्कार करता हूँ हे स्वामी आप मुझ पर किरपा कीजिए अपने उपर राजा की स्वाभाविक प्रीती और अपने विशे में उसका अधिक विश्वास देखकर सब परकार से राजा को अपने वश में करके अधिक सनह दिखाता हुआ वह कपट तपस्वी बोला हे राजन सुनो मैं तुमसे सत्य कहता हूँ मुझे यहां रहते हुए बहुत समय बीत गया अब तक ने तो कोई मुझसे मिला और ने मैं अपने को किसी पर परकट करता हूँ मतलब कि ना मैं अपना भेद बताता हूँ किसी को क्योंकि लोक में परतिष्ठा अगनी के समान है और जो तपस्वी वन को भशम कर डालती है उसने कहा है कि मैं अपना रूप किसी को नहीं बताता हूँ किसी के सामने परकट नहीं करता हूँ क्योंकि लोक में परतिष्ठा अगनी के समान है जो तप रूपी वन को भशम कर डालती है तुलशी दास जी कहते हैं सुन्दर वेश देख कर मूड नहीं मूड तो मूड ही है चतुर मनुष्य भी दोखा खा जाते है सुन्दर मोर को देख लो उसका वचन तो अमरित के समान है और अहार साप का है कपट तपस्वी ने कहा इसी से तो जगत में छिपकर रहता हूं श्रीहरी को छोड कर किसी से कुछ भी प्रयोजन नहीं रखा फिर भू तो बिना बताए ही सब जानते हैं फिर कहूं संसार को रिजाने से क्या शिद्य मिलेगी तुम पवितर और सुन्दर बुद्धी वाले हो इससे मुझे बहुत ही प्यारे हो और तुम्हारी भी मुझे पर प्रीती और विश्वास है हे तात अब यदि मैं तुम से कुछ छिपाता हूं तो मुझे बहुत ही भ्यानक दोश लगेगा जो जो वह तपस्वी उदासिंता को बाते कहता या त्यों त्यों राजा को विश्वास उत्पन होता जाता था मतलब की जैसे जैसे वह तपस्वी उदासिंता से बाते कहता था तो उसकी बातों को सुन सुन करे राजा को भी विश्वास उत्पन हो जाता था जब उस बगुले की तरहे ध्यान लगाने वाले कप्टी मुनी ने राजा को करम, मन और वचन से अपने वश में जाना तब वह बोला ही भाई हमारा नाम एक तनू है यह सुनकर राजा ने फिर सिर्नवा कर कहा मुझे अपना त्यंत अनुरागी सेवक जान कर अपने नाम का अरत समझा कर कहिए कप्टी मुनी ने कहा जब सबसे पहले श्रष्टी उत्पन हुई थी, तभी मेरी उत्पत्ती हुई थी तब से मैंने फिर दूसरी देहे धारण नहीं की इससे मेरा नाम एक तनु है हे पूत्र मन में आश्च्रिय मत करो तब से कुछ विदरलब नहीं है तब के बल से ब्रह्मा जगत को रचते है तब ही के बल से विश्णु संसार का पालन करने वाले बने तब के ही बल से रुद्र संहार करते है और संसार में कोई ऐसी वस्तु नहीं जो तब से ना मिल सके यहे सुनकर राजा को बड़ा अनुराग हुआ तब वह तपस्वी पुरानी कथाई कहने लगा करम धरम और अनेकों परकार के इतिहास कहकर वह वेराग्य और ग्यान का नीरूपन करने लगा श्रिष्टी की उत्पत्ति पालन, सिस्ति और संहार परलय की अपार आश्त्रिय भरी कथाई उसने विस्तार से कही राजा सुनकर उस तपस्वी के वश में हो गया और तब वह उसे अपना नाम बताने लगा तपस्वी ने कहा राजन मैं तुमको जानता हूँ तुमने कपट किया वह मुझे अच्छा लगा हे राजन सुनो ऐसी निती है कि राजा लोग जहां तहां अपना नाम नहीं कहते तुम्हारी वही चतुराई सुनकर तुम पर मेरा बड़ा प्रेम हो गया तुम्हारा नाम परताप भानु है महाराजा सत्य के तु तुम्हारे पिता थे हे राजन गुरु की किरपासे मैं सब जानता हूँ पर अपनी हानी समझ कर कहता नहीं हूँ हे तात तुम्हारा स्वाभाविक सीधापन, सरल्ता, प्रेम, विश्वास और नीती में निपूनता देखकर मेरे मन में तुम्हारे उपर बड़ी ममतावत्पन हो गई है इसलिए मैं तुम्हारे पूछने पर भी ये अपनी कथा कहता हूँ अत्यांते परसन्न हूँ, इससे संधे ना करना हे राजन जो मन में भावे वही मांग लो सुन्दर पिरिय वचन सुनकर राजा हर्शित हो गया और मुनी के पैर पकड़ कर उसने कुछ इस प्रकार्वी नती की हे दया सागर मुनी, आपके दर्शन से मैं चारुपदार्थ अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष मेरी मुठी में आ गए है तो भी स्वामी को परसन देख कर मैं यह दुरलब वर मांग कर क्यो न शोक रहित हो जाऊं मेरा श्रीद, विर्द अवस्था, मिर्द्यों और दुख से रहित हो जाए मुझे यूद में कोई जीथी ना सके पिर्थी पर मेरा सो कल्प तक एक च्छत्र अकंटक राज्य हो तपस्वी ने कहा हे राजन ऐसा ही हो पर एक बात कठिन है, मुझे वो भी सुन लो हे पिर्थी के स्वामी केवर ब्रहामन कुन को छोड़ कर काल भी तुम्हारे चर्णों में सिर्न वाएगा ये बात तपस्वी ने कहा राजा से कि जो तुमने वर मांगा है ऐसा ही होगा अर्थात तुम्हारे इच्छा पूर्ण होगी पर एक बात कठिन है, उसे भी सुन लो हे पिर्थी के स्वामी केवर ब्रहामन कुन को छोड़ कर सिर्फ ब्रहामन कुन को छोड़ काल भी तुम्हारे चर्णों पर सिर्न वाएगा उसने सिर्क ब्रहामन कुल को छोड़ा है बाकी सब उसके चरणों में सिर्णवाएंगे सारी जूट फेक रहा था तब के बल से ब्रहामन सदा बलवान रहते हैं उनके करोध से रक्षा करने वाला कोई दूसरा नहीं है हे नर्पती यदि तुम ब्रहामन को वश्मे कर लो तो ब्रहामन विश्ण और महेश भी तुम्हारे अधीन हो जाएंगे ब्रहामन कुल से जोर जबरदस्ती नहीं चल सकती मैं दोनों भुजा उठा कर सत्य कहता हूं हे राजन ब्रहामनों के शाप बिना तुम्हारा नाश किशी काल में नहीं होगा राजा उसके वचन सुनकर बड़ा परसन हुआ और कहने लगा हे स्वामी मेरा नाश अब नहीं होगा ए किरपा निधान पर भूँ आपकी किरपा से मेरा सब समय कल्यान होगा एवा मास्तु मतलब की ऐसा ही हो कहेकर वह कुटेल कप्टे मुनी फिर बोला किन्तु तुम मेरे मिलने तथा अपनी रहा भूल जाने की बात किसी से कहना नहीं यदि कह दोगे तो हमारा दोश नहीं हे राजन मैं तुमको इसलिए मना करता हूँ कि इस परसंग को कहने से तुम्हारी बड़ी हानी होगी छटे कान में यह बात पढ़ते ही तुम्हारा नाश हो जाएगा मेरा वचन सत्य जानना हे परताप भानू सुनो इस बात के परगट होने से अध्वा ब्रहामन के शाप से तुम्हारा नाश होगा और किसी उपाई से चाहे ब्रहमा और संकर भी मन में करोध करे तुम्हारे मिर्त्यू नहीं होगी राजा ने मुनी के चरन पकड़ कर कहा हे स्वामी सत्य ही है विरोध करे तो गुरू बचा लेते हैं पर गुरू से विरोध करे तो जगत में कोई बचाने वाला नहीं है यदि मैं आपके कथन के अनुसार नहीं चलूँगा तो भले ही मेरा नाश हो जाए मुझे इसकी चिंता नहीं है मेरा मन तो हे प्रभू केवल एक ही डर से डर रहा है कि ब्रहामनों का शाप बड़ा भयानक होता है वे ब्रहामन किस प्रकार से वसमी हो सकते हैं किरपा करके वह भी बतलाईए दीन दयालू आपको छोड़ कर और किसी को मैं अपना ही तो नहीं देखता तपस्वी ने कहा हे राजन सुनो संसार में उपाई तो बहुत है पर वे कपट साध्य है वे कष्ट साध्य हैं सोरी वे कष्ट साध्य हैं बड़े कठिंता से बनने में आते हैं और इस पर भी सिद हो या ने हो उनकी सफलता निश्चित नहीं है हाँ एक उपाय बहुत सहज है पर अंतु उसमें भी एक कठिनता है हे राजन वहे युक्ति तो मेरे हाथ है पर मेरा जाना तुम्हारे नगर में हो नहीं सकता जब से पैदा हुआ हूँ तब से आज तक मैं किस किस के घर अथवा गाव नहीं गया परन्तु ये दिन नहीं जाता हूँ तो काम भी गड़ता है आज यह बड़ा ऐसमन जश्य में आपड़ा है यह सुनकर राजा कोमलवानी में बोला हे नात वेदों में ऐसी नीती कही है कि बड़े लोग छोटों पर सन्हे करते है परवत अपने सिरों पर सदा त्रण को त्रण मतलम की घास को धारन की रहते है अगाद समुन्दर अपने मस्तक पर फेन को धारन करता है और धर्ती अपने सिर पर सदा दूली को ही धारण किये रहती है ऐसा कहे कर राजा ने मुने के चरण पकड़ लिये और कहां ही स्वामी किरपा कीजिए आप संत है दीन दयालू है अतह ही पिरभू मेरे लिए इतना कष्ट अवस्य सहिए राजा को अपने अधिन जान कर कपट में परवीन तपस्वी बोला ही राजन सुनो मैं तुमसे सत्त कहता हूँ जगत में मुझे कुछ भी दुरलब नहीं है मैं तुम्हारा काम अवश्य करूँगा क्योंकि तुम मनवानी और शरीर तीनों से मेरे भक्त हो पर योग युक्ति तब और मंत्र का प्रभाव तभी फली भूत होता है जब वे छिपा कर किये जाते हैं हे नर्पती मैं यदि रसोई बनाऊं और तुम उसे परोसो और कोई जानने ना पावे तो उस अन का जो उस अन को जो जो खाएगा सो सो तुम्हारा आग्याकारी बन जाएगा यही नहीं उन भोजन करने वालों के घर भी जो कोई भोजन करेगा हे राजन सुनो वह भी तुम्हारे अदिन हो जाएगा हे राजन जाकर यही उपाय करो और वर्श भर भोजन कराने का संकलप कर लेना नित्यने एक लाख ब्रहामनों को कुटोंब सहित निमंत्रित करना। मैं तुम्हारे संकल्प के काल अर्थात एक वर्ष तक प्रति दिन भोजन बना दिया करूँगा। हे राजन इस प्रकार बहुत ही थोड़े प्रिश्रम से सब ब्रहामन तुम्हारे वश में हो जाएंगे। ब्रहामन हवन यग और सेवा पुजा करेंगे तो उस प्रसंग से सभी देता सहे जीवश में हो जाएंगे। मैं एक और पहचान तुमको बताय देता हूँ कि मैं इस रूप में कभी नहीं आऊँगा। हे राजन मैं अपनी माया से तुम्हारे पुरोहित को हर लाऊँगा। तब के बल से उसे अपने समान बना कर एक वर्ष तक यहीं रखूँगा। और हे राजन सुनो मैं उसका रूप बना कर सब परकार से तुम्हारा काम सिख करता रहूँगा। हे राजन रात बहुत बीद गई अब सो जाओ। आज से तीसरे दिन मुझसे तुम्हारी बेट होगी। तब के बल से मैं घोडे सहित तुमको सोते ही में घर पहुँचा दूँगा। मतलब की अंधेरे में ही मैं आपको आपके घर पहुचा दूँगा। मैं वही प्रोहित का वेश धर कराऊंगा। जब एकांत में तुमको बुला कर सब कता सुनाऊंगा। तब तुम मुझे पहचान लेना। राजा ने आग्या मान कर शेयन किया और वह कपट ग्यानी आसन पर जा बैठा। राजा ठका था। उसे खूब गहरी नीद आ गई। वह कपटी कैसे सोता। राजा को तो नीद आ गई। पर वह कपटी कैसे सोता। उसे तो बहुत चिंता हो रही थी। उसी समय महा काल केतु राक्षस आया जिसने सुवर बनकर राजा को भठकाया जो सुवर था और जो छिप गया था वही सुवर आया और उसने राजा को भठकाया था वह तपस्वी राजा का बड़ा मित्र था और खूब छल परपंच जानता था उसके सो पुत्तर और दस भाई थे जो बड़े ही दूष्ट किसी से ने जीते जाने वाले और देताओं को दुख देने वाले थे ब्रहामनों संतों और देताओं को दुखी देखकर राजा ने उन सब को पहले ही उद में मार डाला था उस दूष्ट ने पिछला वैर याद करके तपस्वी राजा से मिलकर सलहा विचारी शडियंतर किया और जिस परकार शत्रू का नाश हो वही उपायर चा भावी वश राजा परताप भानू कुछ भी ने समझ सका तेजस्वी शत्रू अकेला भी हो तो उसे छोटा नहीं समझना चाहिए जिसका सिर मात्र वचा हो वही राहू आज तक सूर्य चंदर्वा को दुख देता है तपस्वी राजा अपने मित्र को देख परसन होकर उठकर उनसे मिला और सुखी हुआ उसने मित्र को सब कथा कह सुनाई तब राक्षश आनन्दित होकर बोला हे राजन सुनो जब तुमने मेरे कहने के अनुसार इतना काम कर ही लिया तो अब मैंने शत्रु को काबु में कर ही लिया समझो तुम अब चिंता त्याग कर सुर हो विधाता के विधाता ने बिना ही दवा के रोग दूर कर दिया है कुल सहित शत्रु को जड मूल से उखाड कर बहा कर आज से चोथे दिन मैं तुमसे आ मिलूँगा इस प्रकार तपस्वी राजा को खूब दिलासा दे कर वह महा मायावी और अत्यंत करोधी राक्षस चला उसने परताप भानू राजा को घोडे सहित शन भर में घर पहुंचा दिया राजा को रानी के पास सुला कर घोडे को अच्छी तरह से गुड साल में बांध दिया फिर वह राजा के पुरोहित को उठा ले गया और माया से उसकी बुद्धी को भ्रम में डाल कर उसे उसने पहाड की खोह में ला रखा वह आप पुरोहित का रूप बना कर उसकी सुन्दरता सेज पर जा लेटा राजा सवेरा होने से पहले ही जागा और घर देखकर उसने बड़ा ही आश्चरिय माना मन में मने की महिमा का अनुमान करके वह दीरे से उठा जिसमें रानी नैजान पावे फिर उसी घोडे पर चड़ कर भन को चला गया नगर के किसी भी इस्तरी पुरुष ने नहीं जाना दो पहर बीच जाने पर राजा आया गर गर उस्व होने लगे और बधावा बधावा बजने लगा जब राजा ने पुरुषित को देखा तब वह अपने उसी कार्य का समर्ण कर उसे आश्चरिय से देखने लगा राजा को तीन दिन यूग के समान भी थे उसकी बुद्धी कप्टी मुनी के चरणों में लगी रही निश्चित समय जान कर पुरोहित बना हुआ वो राख्षस आया और राजा के साथ की हुई गुप्ट सलहा के अनुसार उसने अपने सब विचार उसे समझा कर ही कह दिये संकेत के अनुसार गुरु को उस रूप में पहचान कर राजा पर सन्न हुआ ब्रह्मवश उसे चेथी न रहा कि यह तापस मुनी है या कालकेतु राख्षस उसने तुरंथ एक लाख उत्तम ब्रहामनों को कुटंब सहित निमंतरन दे दिया पुरोहित ने छैरस और चार परकार के भोजन जैसा की वेदों में वरणन है बनाए उसने माया मई रसोईत यार की और इतने वेंजन बनाए जिन्हें कोई गिन ही नहीं सकता था नेक परकार के पशोओं का मास पकाया और उसमें दुष्ट ने ब्रहामनों का मास मिला दिया सब ब्रहामनों को भोजन के लिए बुलाया और चरण धोकर आदर शहित बिठाया जोहीं राजा पुरोस ने लगा उसी काल काल के तु किर्थ आकाश वानी हुई एब्रहामनों उठ उठ कर अपने घर जाओ यह अनमत खाओ इसके खाने से बड़ी हानी हुगी रसोई में ब्रहामनों का मास बना है आकासवानी का विश्वास मान कर सब ब्रहामन उठ खड़े हुए राजा व्याकुन हो गया परन्तु उसकी बुद्धी मोह में भूली हुई थी होनहार वश होकर उसके मुँ से एक बात भी ने निकली तब ब्रहामन करोधित होकर करोध सहित उठ कर बोली उन्होंने कुछ भी विचार ही नहीं किया अरे मुर्ख राजा तु जाकर परिवार सहित राक्षसो रे नीच शत्रिय तुने तो परिवार सहित ब्रहामनों को बुलाकर उन्हें नष्ट करना चाहा था इश्वर ने हमारे धर्म की रक्षय की अब तु परिवार सहित नष्ट होगा एक वर्ष के भीतर तेरा ना सो जाए तेरे कुल में कोई पानी देने वाला तक ना रहेगा शाप सुनकर राजा भैके मारे अत्यांत व्याकुल हो गया फिर सुन्दर वानी हुई आकाश्वानी हुई सुन्दर फिर से दुबारा हे ब्रहामनू तुमने विचार कर शाप नहीं दिया राजा ने कुछ भी अबराद नहीं किया आकाश्वानी सुनकर सब ब्रहामन चकित हो गए तब राजा वहां गया जहां भोजन बना था तो आज के लिए इतना ही बाकी कल पढ़ेंगे जैशी राम